हाय एवरीवन सो आज का जो हमारी मार्केट थी वो बहुत ज़्यादा एपिक रही है एंड हम लोगों ने जो भी स्टॉक्स आप लोगों को रिकमेंड करे थे बहुत ज़्यादा बढ़िया परफेक्टली ही एग्जीक्यूट हुआ है। तो मैंने आप लोगों को यूनियन बैंक दिया था ऑलमोस्ट अगर मैं देखूँ तो 12 परसेंट आज ऊपर गया है फेडरल बैंक दिया था 6 परसेंट ऊपर गया है एंड आईटीसी दिया था जो कि 4 परसेंट ऊपर था। तो हम लोग, अगर आप लोगों ने इन तीनों स्टॉक्स के अंदर कुछ भी ट्रेड लिया होगा तो please do let us know और अगर हमारी एनालिसिस पसंद आ रही होगी। येस मैं एनालिसिस आप लोगों के सामने शेयर नहीं कर पा रहा बट जितना मैं फ़ोन के थ्रू देख पा रहा हूँ, मुझे जितना समझ में आ रहा है फ़ोन के थ्रू बिकॉज़ मैं ट्रेड नहीं ले पाता फ़ोन के थ्रू चार्ट्स को नहीं फाइंड कर पाता बट जितना कुछ मुझे मिल रहा है मैं आप लोगों के साथ शेयर करे जा रहा हूँ। अब बात करते हैं, हमारे अकॉर्डिंग बिल्कुल मार्केट गई थी 18,300 हमारा टारगेट है जो मुझे मोस्ट प्रॉबेबल लग रहा है कि दिखा सकता है। कल है थर्सडे, दो ड्रास्टिकली चीज़ें चेंज हुई हैं। कल मैंने आप लोगों को बताया था कि बैंक निफ्टी के अंदर बाइंग है और निफ्टी के अंदर ज़्यादा प्रेशर नहीं है, बट निफ्टी जिस तरीके से गैप अप खुली और ऊपर जा रही थी, पर बैंक निफ्टी स्टेबल था, वो बिल्कुल भी ऊपर नहीं जा रहा था, तो उसकी वजह से ऑप्शन डाटा पे कल की एक्सपायरी के लिए कुछ चेंजेस हुए हैं। अब अगर मैं बात करूं निफ्टी की, तो निफ्टी में कहीं पर भी कॉल राइटर्स है ही नहीं, कहीं पर भी कॉल राइटर्स नहीं है, सब लोग एग्जिट कर चुके हैं, सब जगह पुट राइटर्स आ चुके हैं। अगर मैं बैंक निफ्टी की बात करूं तो बैंक निफ्टी में पुट राइटर बहुत ज़्यादा है और उसके अकॉर्डिंग कॉल राइटर उससे भी ज़्यादा है, यानी कि बैंक निफ्टी में अपसाइड लिमिटेड है और निफ्टी के अंदर बहुत ज़्यादा हैवी है। सो हमें करना क्या है, अगर कल मार्केट एग्जैक्टली इस लेवल पे खुलती है, जो मैं चाहता हूँ कि इसी लेवल पे खुले, अगर इस लेवल पे खुलती है तो definitely we have to go for a buy and हमें लगता है कि 18,250 270 तक के लेवल्स भी दिखा सकता है। तो कल की मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होने वाली है बिकॉज निफ्टी का data is positive but bank Nifty का डाटा पॉजिटिव नहीं है। अब बात करते हैं थ्री स्टॉक्स की। सबसे पहला है जेके टायर्स। जेके टायर्स को हम लोग बाय करके चल सकते हैं। दूसरा है अल्ट्राटेक सीमेंट एंड तीसरा है अल्कामाइंस, अल्कली अल्कामाइंस करके एक स्टॉक है। मैं तीनों के तो आप लोगों को टेलीग्राम के अंदर बता दूंगा, target stop loss entry point के साथ सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। इसके अलावा मैंने कुछ थोड़े बहुत स्टॉक्स आप लोगों को ऑलरेडी अपने टेलीग्राम पे बता रखे हैं। If you are still holding that stocks it's very good. अगर आपने नहीं करा, अगर वो आपके करंट हमारे बाइंग लेवल से ऊपर है तो बिल्कुल बाय मत करिएगा। अगर आप लोगों ने होल्ड करा हुआ है तो do send us your profit screenshots. इसके अलावा अगर आप लोग हमारे लिए एक चीज़ और भी ईजी कर सकते हैं, एज यू ऑलरेडी नो कि मैं बहुत क्लियरली चार्ट्स नहीं देख पाता, तो अगर आप लोगों को चार्ट्स देखना आता है, अगर आप टेक्निकल एनालिसिस करना जानते हैं तो प्लीज़ अपने चार्ट्स भी मुझे इंट्राडे या स्विंग ट्रेडिंग के लिए शेयर कर सकते हैं, जो कि मैं यूट्यूब पे आपका नाम लेके सब लोगों को बताऊंगा कि इसमें से मुझे ये पर्टिकुलर स्टॉक पसंद आया, ये इनका है, एंड आप लोगों को भी नॉलेज गेन होगी एंड इसके बाद आप लोगों का भी जो माइंड ट्रेडिंग के डाइवर्ट वो इंक्रीज होगा। सो थैंक यू गाइस, कल एक्सपायरी है तो अच्छे से ट्रेड करना, स्टॉक्स के अंदर स्पेसिफिक रहना और जो स्टॉक्स रिकमेंड कर रहे हैं उस पर ज़रूर फोकस करना। Bye bye.